सभी बच्चों को सुप्रभात। मैं Rupnarayan Sharma, resonance PCCP division, Hindi faculty. और बच्चों, आज हम चलते हैं CLASS 8 और हमने व्याकरण ज्ञान का एक टॉपिक लिया है, नया टॉपिक वाक्य विचार। तो आज हम वाक्य पर विचार करते हैं। बच्चों, वाक्य क्या है? देखें तो वाक्य क्या है? एक शब्दों का वह समूह है। कैसा समूह? जो क्या करते हैं? पूर्ण अर्थ स्पष्ट करते हैं। अब आपको सर जो अधूरे अर्थ स्पष्ट करें वो क्या है? वाक्यांश है। क्या है वो? वाक्यांश। तो पूर्ण अर्थ को स्पष्ट करते हैं उसे हम वाक्य कहते हैं। परिभाषा देखिए, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है बच्चों? वर्ण है, जैसा कि हम पढ़ चुके हैं। वर्णों के सार्थक समूह को क्या कहते हैं बच्चों? शब्द कहते हैं। तथा शब्दों के सार्थक समूह समूह को क्या कहते हैं हम? वाक्य कहते हैं। अर्थात वाक्य शब्द समूह का वह सार्थक विन्यास होता है, रूप होता है, जिससे उसके अर्थ एवं भाव की पूर्ण एवं सुस्पष्ट अभिव्यक्ति होती है। अतः वाक्य में आकांक्षा, योग्यता, आसक्ति एवं क्रम का होना आवश्यक है। पहली बात क्या है? आकांक्षाएं। इच्छा होने की क्या होनी चाहिए? किसी भी वाक्य को पढ़े तो उसको पढ़ने के प्रति इच्छा जागृत होना जरूरी है। योग्यता, उसके व्याकरण का जो क्रम है वह सही होना चाहिए। आसक्ति, वह उसका भाव, उसका अर्थ क्या करे, हमें अपनी ओर आकर्षित करे, यानी हम उसको समझ सके। और क्रमबद्धता, क्रमबद्धता का मतलब पहले क्या आता है? सब्जेक्ट, फिर क्या आता है? ऑब्जेक्ट, और फिर क्या आता है? वर्ब। कर्ता, कर्म और क्रिया होना जरूरी है। बच्चों, सामान्यतः वाक्य के दो अंग होते हैं। कितने अंग होते हैं? दो। कौन-कौन से? एक उद्देश्य होता है, एक विधेय होता है। एक तो क्या होता है? उद्देश्य, जिसके संबंध में वाक्य में कुछ कहा जाता है। बच्चों, इस शब्द को सही करेंगे हम।
जिस, जिसके संबंध में वाक्य में कुछ कहा जाता है उसे उद्देश्य कहते हैं। अर्थात कर्ता ही वाक्य में उद्देश्य होता है। क्या होता है बच्चों? उद्देश्य होता है। किंतु यदि कर्ता कारक के साथ उसका कोई विशेषण, विशेषण हो जिसे कर्ता का विस्तारक कहते हैं और उद्देश्य के ही अंतर्गत आता है। बच्चों कैसे? उदाहरण देखिए। राम ने खाना खाया, ये क्या है? ने क्या है? राम क्या है? सब्जेक्ट, और ने क्या है? सब्जेक्ट का विस्तार। राम करता है और ने क्या है? विस्तार है। तो यहाँ पर क्या होना चाहिए? एक तो संज्ञा शब्द कर्ता और कर्ता के साथ जुड़ने वाला क्या कारक चिन्ह क्या कहलाएगा? उद्देश्य कहलाएगा। बच्चों इसको समझाने के लिए यहाँ पर मेरा भाई प्रशांत धार्मिक पुस्तकें अधिक पढ़ता है, फिर स्पष्टीकरण भी दिया हुआ है वाक्य में, मेरा भाई प्रशांत ये क्या है? उद्देश्य है, जिसमें प्रशांत कर्ता है, तो मेरा भाई प्रशांत कर्ता का विशेषण अर्थात इसे कर्ता का विस्तार भी कहेंगे। दूसरा क्या दिया हुआ है इसमें? विधेय। विधेय क्या है? विधेय उद्देश्य अर्थात कर्ता के संबंध में वाक्य में जो कुछ कहा जाता है, यानी सब्जेक्ट तो किसमें चला गया? अपने उद्देश्य में, और बचा क्या? ऑब्जेक्ट और वर्ब बची, कर्म और क्रिया बचा, ये किसमें आएगा? विधेय के अंतर्गत आते हैं। अतः विधेय के अंतर्गत वाक्य में प्रयुक्त क्रिया, क्रिया का विस्तारक कर्म, कर्म का विस्तारक पूरक तथा पूरक का विस्तारक आदि आते हैं। उक्त वाक्य में धार्मिक पुस्तकें अधिक पढ़ता है, वाक्य वाक्यांश विधेय है जिसमें पढ़ता है शब्द क्रिया है, तो अधिक क्रिया शब्द का विस्तारक है जो उसे क्रिया का विस्तारक कहते हैं। पुस्तकें क्या है बच्चों? शब्द कर्म है, तो धार्मिक शब्द पुस्तकों की विशेषता बतलाने के कारण पुस्तक कर्म का विस्तारक है। इसके अतिरिक्त यदि कोई शब्द प्रयुक्त होता है या जब वाक्य में क्रिया अपूर्ण होती है तो उसे पूरक कहते हैं और पूरक की विशेषता बताने वाले पूरक का विस्तार कहलाता है। ये बात समझ में आ गई? तो इसमें क्या समझे? एक तो कर्म प्लस कर्म का विस्तार प्लस क्रिया और क्रिया का क्या है? विस्तार। ये क्या है? क्रिया का विस्तार। तो ये क्या कहलाता है? विधेय कहलाता है। अब कर्म के पीछे क्या जुड़ता है? कारक चिन्ह जुड़ेंगे। क्रिया के पीछे सहायक क्रिया, क्रिया के आगे क्या जुड़ेगा? क्रिया विशेषण। तो ये किसमें आएँगे? ये वो आएँगे बच्चों विधेय में। फिर वाक्य के भेदों के बारे में अपन करें चर्चा। रचना के आधार पर, रचना के आधार पर वाक्य कितने होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। कौन-कौन से होते हैं बच्चों? साधारण वाक्य, जिस वाक्य में एक ही उद्देश्य और एक ही विधेय साधारण होता है उसे क्या कहते हैं हम? साधारण वाक्य। यानी कर्ता एक होना चाहिए, कर्म एक होना चाहिए और क्रिया भी एक होना चाहिए। तो उसको हम क्या कहेंगे? उसको हम साधारण वाक्य कहते हैं। कैसे? गांधी जी ने कहा, सॉरी, नेता खाना बनाती है। अब बच्चों नेता क्या है? नेता कर्ता है, खाना क्या है? कर्म है, और बनाती है ये क्या है? क्रिया। ये क्या है? क्रिया है। तो एक कर्म, एक कर्ता, एक कर्म और एक क्रिया, इसके होने से क्या है? नेता खाना बनाती है, यानी साधारण वाक्य है। बच्चों दूसरा, मिश्र या मिश्रित वाक्य। जिस वाक्य में एक प्रधान उपवाक्य और एक या एक से अधिक आश्रित उपवाक्य होते हैं उसको मिश्र या मिश्रित वाक्य कहते हैं। बच्चों ये ध्यान रखना है, जैसे उदाहरण दिया हुआ है इसमें कि गांधी जी ने कहा कि सदा सच बोलो। अब इसमें बच्चों प्रधान तो क्या है? प्रधान की मैं बात करूँ, गांधी जी ने कहा, ये तो क्या है प्रधान, और आश्रित क्या है? आश्रित सदा सत्य बोलो, ये क्या है? आश्रित। ये प्रधान, ये आश्रित। अब इसमें देखें ये की क्या है बच्चों, ये की वेदीकरण समुच्चय बोधक अव्यय। ये क्या है? समुच्चय बोधक अव्यय। तो आपको समुच्चय बोधक अव्यय क्या होते हैं? जैसा, तैसा, जो, वो, जब, तब, की, ये सारे किसमें आते हैं? समुच्चय बोधक अव्यय में आते हैं। तो इसमें देखें हम, इस वाक्य में प्रधान उपवाक्य तथा आश्रित उपवाक्य का निर्णय करने से पूर्व पूर्व प्रधान उपवाक्य एवं आश्रित उपवाक्य के विषय में जानकारी लेनी चाहिए। फिर अ, प्रधान उपवाक्य क्या होते हैं? जो उपवाक्य प्रधान या मुख्य उद्देश्य या मुख्य विधेय से बना हो उसको हम क्या कहेंगे बच्चों? प्रधान उपवाक्य कहेंगे। उपयुक्त वाक्य गांधी जी ने कहा प्रधान उपवाक्य है, जिसमें गांधी जी मुख्य उद्देश्य है तो और कहा मुख्य विधेय है। तो बच्चों सेकंड वाला देखो आप, आश्रित उपवाक्य ये क्या होते हैं? जो उपवाक्य प्रधान उपवाक्य के आश्रित रहता है उसे आश्रित उपवाक्य कहते हैं। उपयुक्त वाक्य में कि क्या है? सदा बोलता है आश्रित उपवाक्य है, कि को हटा दे तो सदा उपवाक्य है। बच्चों आश्रित उपवाक्य तीन प्रकार के होते हैं, यह ध्यान रखना है। कौन कौन से? संज्ञा उपवाक्य, जब किसी आश्रित उपवाक्य का प्रयोग प्रधान उपवाक्य की किसी संज्ञा के स्थान पर होता है तो उसे क्या कहते हैं हम? संज्ञा उपवाक्य कहते हैं। जैसे संज्ञा उपवाक्य का प्रारंभ किससे हो रहा है? की से होता है, कहलाएगा। फिर विशेषण, जब उस विशेषण उपवाक्य क्या होते हैं? जब कोई आश्रित उपवाक्य प्रधान उपवाक्य के किसी संज्ञा या सर्वनाम शब्द की विशेषता बतलाते हैं तो उसे उपवाक्य को विशेषण उपवाक्य कहते हैं। विशेषण उपवाक्य का प्रारंभ प्राय जो, जिसे, जिसके, इसके द्वारा होता है। उदाहरण भी दिया हुआ है, जो विद्वान होते हैं उनका सभी आदर करते हैं। आगे है बच्चों क्रिया विशेषण उपवाक्य। जब कोई आश्रित उपवाक्य प्रधान उपवाक्य की क्रिया की विशेषता बतलाते या सूचना दे उसे आश्रित उपवाक्य को क्रिया विशेषण उपवाक्य कहते हैं। क्रिया विशेषण उपवाक्य प्राय यदि, जहां, जैसे से शुरू होता है तथा यथा, यद्यपि, क्योंकि, जब, तब आदि में किसी शब्द यदि राम परिश्रम करता है तो अवश्य उत्तीर्ण होते, राम यदि परिश्रम करता तो अवश्य उत्तीर्ण होता। तो इसमें क्या है बच्चों? यदि और तो क्या है? ये आश्रित क्रिया विशेषण उपवाक्य है। ये समझ में आया आपको? ग देखें आप, संयुक्त वाक्य। बच्चों, जिस संयुक्त वाक्य क्या है? जिस वाक्य में दो या दो से अधिक साधारण वाक्य हो या प्रधान उपवाक्य हो या समानाधिकरण उपवाक्य। समानाधिकरण उपवाक्य किसको कहते हैं हम? तथा, एवं, या, अथवा, और, पिन, लेकिन, किंतु, परंतु, बल्कि, अतः, इनको क्या कहते हैं हम? समानाधिकरण अव्यय कहते हैं। इनसे जुड़े हुए होते हैं तो उसे संयुक्त वाक्य कहते हैं। बच्चों, इसमें आया भरत आया किंतु भूपेंद्र चला गया। अब इसमें क्या है? समाना, समानाधि उपवाक्य, ऐसे उपवाक्य जो प्रधान उपवाक्य आश्रित उपवाक्य के समान अधिकार वाले उसे समानाधिकरण उपवाक्य कहते हैं। तो बच्चों, आज हमने वाक्य विचार का ज्ञान किया, इसको आज यहीं पर विराम देते हैं। नेक्स्ट CLASS में इसके अभ्यास प्रश्नों को करेंगे। तब तक के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।